तो करंटली अभी इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का चल रहा है क्रिकेट मैच और उसके अराउंड काफी ज्यादा हाइप भी चल रहा है। तो एक तो वैसे भी वर्ल्ड कप हारने के बाद हाइप ऑलरेडी था और ऊपर से भाई अभी टी ट्वेंटी सीरीज भी चल रहा है India vs Australia का, तो अभी काफी ज्यादा हाइप हो रहा है भाई। तो इन्हीं दौरान आप क्या कर सकते हो कि आप Real Cricket के अंदर उसके एडिट्स बना सकते हो और काफी सारे व्यूज वहां से बटोर सकते हो। मतलब कि जैसे लोग बनाते हैं ना कि गेम प्ले एकदम से Real Cricket 22 का ही होता है, पर उसके अंदर रियल वाले स्कोर कार्ड लगा हुआ होता है, रियल वाले लोगोस लगा हुए होते हैं और ऑडियो हाईलाइट जो है वो भी यार बढ़िया तरीके से मैच करवा लेते हैं, तो काफी बढ़िया लगता है देखने में। तो अभी आप दोस्तों ये सब चीजें कर सकते हो। और हाँ, वैसे तो मैंने Real Cricket एडिट्स के ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, पर आज का जो वीडियो है बस स्पेशली India vs Australia वाला होगा, जिसके अंदर मैं आपको फ्री में इसका स्कोर कार्ड PSD दूंगा, वो भी एकदम फॉन्ट के साथ, सभी चीजें फ्री होगा भाई। तो बिल्कुल एंड तक देखिएगा, बहुत ही ज्यादा मजा आएगा, बहुत ही ज्यादा कुछ सीखने को मिलेगा। और भाई वीडियो को जल्दी से लाइक करो यार, क्योंकि भाई बहुत ही ज्यादा मेहनत करना होता है भाई स्कोर कार्ड बनाने में, तो प्लीज वीडियो को लाइक करो। 500 लाइक्स एम रखते हैं कल ना भाई। तो चलो गाइस आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट किए। तो देखो अभी एडिट कैसे करना है, तो अगर डिटेल में जाना चाहते हो तो आप मेरा ये वाला वीडियो देख सकते हो, जहां पर मैंने शुरुआती से सब कुछ समझाया था और एक ईजी वाला मेथड भी समझाया था। पर चलो कोई बात नहीं, कौन अब जाएगा उसको देखेगा ही सोच रहे हो ना तुम, चलो कोई बात नहीं, सिर्फ तुम्हारे लिए। अभी जो वीडियो को लाइक करेगा ना, हाँ करो, अभी लाइक करो, सिर्फ के सिर्फ तुम्हारे लिए। दोबारा से शॉर्ट में बता देता हूँ। तो देखो बाकी हाँ एक सेकंड, लैपटॉप पीसी कुछ है ना तभी जाकर के आगे देखो, वरना सिर्फ के सिर्फ अगर एंड्रॉइड है तो जाके किसी और का वीडियो देखो भाई, जो एंड्रॉइड वाला वर्जन होगा। यहाँ पर बिल्कुल भी अपना समय वेस्ट मत करना। तो अगर पीसी लैपटॉप है, हाई एंड है, लो एंड है, डजंट मैटर, अगर कुछ भी है तो वहीं से भाई कंटिन्यू करते हैं, और नहीं है तो वीडियो कहीं पर पॉज करो, लाइक करो और आप किसी और का वीडियो देख लो, टाइम बच जाएगा। खैर अब करना क्या होता है बात करते हैं उसके ऊपर। सबसे पहले गेम ओपन करना Real Cricket 22 को, उसमें India vs Australia का मैच लगाना है आपको। और हाँ बाकी सबसे पहले तो हाईलाइट्स को बार बार आप लोग देख लेना, तो उसी के अकॉर्डिंग अपना शॉट्स खेलना है आपको। सपोज आप सूर्य कुमार का बना रहे हो और उसने राइट साइड में लॉन्ग ऑन के दिशा में छक्का लगाया है, ठीक है, तो आपको भी एकदम उसी तरीके से ही राइट साइड में ही लॉन्ग ऑन के दिशा में ही शॉट लगाना है। और यार उसे रिकॉर्ड भी कर लेना है, रिकॉर्ड जरूर करना, मतलब कि सब कुछ रिकॉर्ड करना ताकि बाद में हम लोग उसको जाकर के एडिट कर पाएंगे। उसके बाद गाइज आपको क्या करना है, आपको स्कोर बोर्ड की जरूरत पड़ेगा, जो मैं आपको अभी फ्री में देने वाला हूँ। तो एकदम गूगल ड्राइव का लिंक आपको दे दिया है नीचे, तो वहां से डाउनलोड करके उसको अपने फोटोशॉप के थ्रू ओपन कर लेना है। बाकी हाँ जब आप एडिट करने के ऊपर जाओगे इसमें तो आपको फॉन्ट मिसिंग दिखाएगा, तो कौन से कौन से फॉन्ट मैंने यूज करा है वो भी मैं आपको यहाँ पर स्क्रीन में लिख के दे दूंगा, और हो सके तो इसका लिंक भी दे दूंगा, तो डाउनलोड कर लेना और भाई अपने पीसी में इसको इंस्टॉल करवा लेना सारे फॉन्ट्स को, ठीक है। तो अभी देखो एडिट करवाना तो है, पर करना क्या है एडिट, तो जैसे कि सपोज सूर्य कुमार का ही एग्जाम्पल हम लोग ले रहे थे, तो मान के चलो कि उसने 25 बनाया था, उसके बाद फिर 6 मारा, फिर कितना हो गया 31 हो गया। तो आपको भी उसी वाइज स्कोर में सबसे पहले 25 लिखना है, मतलब कि हाँ जब आप करोगे तो आप अपने वाइज ही लिखोगे, स्टार्टिंग से कर रहे हो तो 0 से लिखोगे, और कुछ भी कर रहे हो तो उसी वाइज लिखोगे, पर अभी एग्जाम्पल के वाइज आपको सबसे पहले 25 लिखना है एंड उसको सेव कर लेना है और दोबारा से एडिट करके क्या लिखना है 31, क्योंकि छक्का लगाया उसने, ठीक है। उसके बाद उसको भी सेव कर लेना है पीएनजी करके। और यार जब आप अपना स्कोर को एडिट कर रहे हो ना तो साइड में जो ओवर है ना उसको भी एडिट करना भाई, उसके अकॉर्डिंग, मतलब कि छह लिखा हुआ है तो 6.1 कर लेना, जितना भी ओवर चला है तो उसी वाइज कर लेना एडिट। अब यार गाइस अगर आपने स्कोर कार्ड भी कर लिया, गेम प्ले भी कर लिया, तो उसके बाद क्या करना है, आपको अपना एडिटिंग सॉफ्टवेयर यूज करना है, ओपन करना है। तो मैं फिल्मोरा यूज करता हूँ तो मैं उसको ओपन करूंगा, आप कोई भी यूज करते हो तो आप उसको ओपन करना। आपको ओरिजिनल हाईलाइट का जो ऑडियो है वो लाना है एंड उसी ऑडियो को अपने गेम प्ले के अकॉर्डिंग एडजस्ट करना है। मतलब कि कैसे करना है, सूर्य कुमार ने छह मारा ना तो टक करके जो साउंड आता है ना, तो उसी टक करके जो साउंड होता है तो उसको एडजस्ट करना है, ठीक है, ताकि ऐसा लगे कि वो जो रियल वाला टक वाला साउंड आया वो तब आया जब आपने ही बॉल और बैट का कनेक्शन करवाया गेम प्ले के थ्रू, ठीक है। तो ये सब आप कर लेना ठीक ठाक करके। उसके बाद यार गाइस आपको थोड़े बड़े कट्स वर्ड्स भी लगाना है, थोड़े सेचुरेशन भी बढ़ाना है, थोड़ा जूम बूम भी करना है, तो ये सब आप कर सकते हो। उसके बाद ना यार गाइस आपको फाइनली स्कोर बोर्ड को भी एडजस्ट करना है। जैसे कि सबसे पहले छह मारने का जो पहला स्कोर था 25, तो उसको ऐड करना, फिर छह मारने के बाद उसको 31 कर लेना, मतलब कि दूसरा वाला इमेज को डाल देना, तो सब कुछ मिला देना। और भाई लास्ट में अगर हो सके तो जियो सिनेमा का लोगो वगैरह भी लगा सकते हो राइट साइड में, राइट कॉर्नर में। तो जब आप ये सब कर लोगे ना सही से एकदम, तो फाइनली आपका जो हाईलाइट है जो पहले कुछ ऐसा दिखता था
Well, that's a massive six. Made a cracking sound of the bat.
वो अभी भाई एडिट होकर के बन के कुछ इस तरीके का बन के तैयार हो चुका है।
Should be six more. Yes, it is. Finishes the over with another maximum.
तो गाइस अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर से वीडियो को लाइक करना। PSD एंड फॉन्ट का लिंक नीचे देखने को मिल जाएगा। एडिटिंग के ऊपर डिटेल में वीडियो चाहते हो फ्रेम बाय फ्रेम तो जरूर से कमेंट करना, मिलेगा भाई, जरूर मिलेगा, क्यों नहीं मिलेगा। ठीक है गाइस, मिलते हैं भाई अगले वाले बढ़िया वाले वीडियो के अंदर। तो तब तक के लिए आप सब अपना ख्याल रखिए, गुड बाय।